हालेलुया, हालेलुया। निर्गमन चौदह का तेरह और चौदह कोई पढ़ सकता है?
मूसा मूसा ने मूसा ने उन लोगों से कहा, डरो मत, खड़े खड़े वह उद्धार का काम देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा, क्योंकि जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो उनको फिर कभी न देखोगे। यहोवा आप ही तुम्हारे लिए लड़ेगा, तुम चुपचाप रहो।
बस। हालेलुया। भाई की आवाज को थोड़ा आप बढ़ा दिया करो। निर्गमन चौदह का तेरह से चौदह लिखा है, डरो मत। आज जो मैं कह रहा हूं आपके लिए एक प्रोफेटिक, एक भविष्यवाणी के तौर पे ये वचन आपके लिए है। और आज परमेश्वर आपसे कह रहा है, सिर्फ सुनो नहीं लेकिन स्वीकार करो। सुनना बड़ी बात नहीं है, सुनने के बाद स्वीकार करना बहुत बड़ी बात है। हालेलुया। अगर आप चाहते हो कि आपके जीवन में ये वचन पूरा हो तो आप वचन को सुनिए और स्वीकार कीजिएगा। प्रभु कह रहा है, डरो मत, खड़े खड़े जो यहोवा आज, सॉरी, डरो मत, खड़े खड़े वह उद्धार का काम देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा। क्योंकि जिन मिस्रियों को आज देखते हो उनको फिर कभी ना देखोगे। हालेलुया। परमेश्वर कह रहा है, डरो मत, खड़े खड़े वह उद्धार का काम, वह छुटकारे का काम, वह चंगाई का काम, वह चमत्कार का काम, उस आशीष का काम को देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा। और जिन मिस्रियों को आज देखते हो, मिस्रियों का मतलब क्या है? दुश्मन। जिन समस्याओं को, जिस दुश्मन को, जिस बीमारी को, जिस बुरी हालात को आज आप आपके जीवन में, परिवार में देख रहे, मैं आपसे कहना चाहता हूं यीशु मसीह के नाम में, आने वाले साल में आप वो चीज नहीं देखोगे। आने वाले साल में आप अपने आप को कर्जे में आप नहीं देखेंगे। आने वाले साल में आप अपने आप को उस बीमारी में जिसमें आज आप पड़े हैं आप नहीं देखेंगे।
जिनको आपने आज तक साल भर में देखा कि वो जलते हैं, आपकी निंदा करते हैं, बुराई करते हैं, विरोध करते हैं, आने वाले साल में आप उनको वो चीज करते हुए नहीं देखोगे। Hallelujah, hallelujah. जो हालात आज आपके जीवन में बिगड़ी परिस्थिति है, आपके व्यक्तिगत जीवन में, आपके विवाहित जीवन में या आपके परिवार में परिस्थिति ठीक नहीं है, प्रभु कह रहा है आने वाले साल में आप उस परिस्थिति को, उस कमी घटी को, उस बीमारी को, खर्चे को, उस परेशानी को, उस दुख को, उस आंसू को आप नहीं देखोगे। हालेलुया। आने वाले साल में आप परमेश्वर की चंगाई को, उसकी आशीष को, उसकी बहुतायत को आप देखोगे। उसकी उपस्थिति आपके जीवन में होगी। हालेलुया। परमेश्वर कह रहा है आने वाले साल के लिए संदेश है कि डरो मत, खड़े खड़े वह उद्धार का काम देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा। जिन मिस्रियों को आज देखते हो उनको फिर कभी ना देखोगे। यहोवा आप ही तुम्हारे लिए लड़ेगा या तुम्हारे लिए आश्चर्य कर्म करेगा। इसलिए तुम चुपचाप रहो, चुपचाप रहो। किसी को कोसने की जरूरत नहीं है, किसी को दोष लगाने की जरूरत नहीं है। Hallelujah, hallelujah. चुपचाप रहो, मत किसी को दोष लगाओ, मत किसी की बुराई करो, मत किसी पे गुस्सा दिखाओ या मत किसी से नाराज रहो, बस चुपचाप रहो। अगर आप ऐसा करेंगे तो जो आज वचन हम आपके बीच में बांट रहे, आप नए साल में आप देखोगे। हालेलुया। कई लोग कहते हैं पास्टर ने जो वचन बोला वो तो मेरे जीवन में पूरा नहीं हुआ, तो उसको इतना ही पूछना, पास्टर ने जो जो बोला था क्या तुम वैसे ही थे क्या? कई बार यहां पे कई बार कह चुके हैं मास्क नाक तक रखो, फिर भी जिद्दी लोग, हठीले लोग, दिमाग के ढीले लोग कभी परमेश्वर में बढ़ नहीं पाते, कभी आशीषित नहीं होते। आज बहुत सारे विश्वासियों का यह प्रॉब्लम है कि वो आज्ञाकारी नहीं है, ना अपने माता पिता के आज्ञाकारी हैं, ना कलीसिया के अगुए के आज्ञाकारी हैं, ये जहां कहीं काम करते हैं वहां पे आज्ञाकारी नहीं है। और इसीलिए लोग अपने ऊपर श्राप लेके घूमते रहते।
मैंने मेरे जीवन में देखा है आज्ञाकारिता से क्या फायदा है, आज्ञाकारी बने रहने से परमेश्वर कैसे ऊंचा उठाता है। आज बहुत सारे लोग का प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोगों का। आप अपने आप को पूछिए, मैं तो किसी को कुछ नहीं कहूंगा। क्या आप अपने काम की जगह पे अपने जो तुम्हारे अधिकारी हैं, क्या आप उनके आज्ञाकारी हैं? क्या आप अपने माता-पिता के आज्ञाकारी हैं? क्या आप कलीसिया के अगुए के आज्ञाकारी हैं क्या? अक्सर लोगों को बस मन की, मन की पड़ी रहती, मन की। और मैं हमेशा कहता हूं, जो होते हैं सन की, वो हमेशा करते अपने मन की। और मैं ये सिखाता हूं, सुनो सबकी पर करो रब की। हालेलुया। तो आपके जीवन में आज्ञाकारिता और अधीनता जो है वो बहुत जरूरी है। और हम आगे देखेंगे मेरे प्यारों, लूका सात का ग्यारह से सत्रह। लूका हम सब नहीं पढ़ेंगे क्योंकि समय नहीं है, पर मैं आपको बता दूंगा, ये वचन आपके लिए काफी है, आप घर पे जाके पढ़ सकते हैं। लूका सात का ग्यारह से सत्रह, वहां पे अगर आप पढ़ेंगे तो नाइन नगर की एक विधवा थी जिसका बेटा जो है वो मर गया था और उसकी अर्थी लिए वे जा रहे थे। वो विधवा थी, उसके साथ में उसका मरा हुआ बेटे, बेटे का जो मैयत था वो था, और नगर के बहुत सारे लोग उस विधवा के साथ में थे। ये एक प्रकार की पार्टी या एक प्रकार का ग्रुप। हालेलुया। एक ऐसा ग्रुप जिसमें एक विधवा जो रो रही है, आंसू बहा रही है, दुख लिए हुए चल रही है, और उसके साथ में एक मुर्दा जो उसका बेटा है जो मर गया है वो भी साथ में जा रहा है, और बहुत सारी एक भीड़ भी है उस औरत के साथ में। दूसरी तरफ और एक ग्रुप है और एक भीड़ है, उसमें कौन है? मुखिया कौन है? यीशु। उसके साथ कौन है? उसके चेले। और उसके साथ क्या है? और एक बड़ी भीड़। यहां पे हम दो पार्टी को, दो ग्रुप को देखते हैं। इधर भी भीड़ है, इधर भी भीड़ है, इधर भी कोई ना कोई एक मुखिया है और इधर भी कोई ना कोई एक मुखिया है। ये विधवा जो थी, मैं किसी विधवा को खेदित नहीं कर रहा हूं, लेकिन आपको कुछ समझाना चाहता हूं।
आज आप किन लोगों के संगति में, किस ग्रुप में आप हैं? एक ऐसे लोग जो हमेशा रोते धोते रहते हैं, हमेशा शिकायत करते रहते हैं, हमेशा कुड़कुड़ करते रहते हैं, हमेशा दोष लगाने का काम करते हैं, हमेशा भड़काने का काम करते रहते हैं। आप ऐसे ग्रुप में, ऐसे लोगों की संगति में आप रहना पसंद करते हैं, या एक ऐसा ग्रुप में जिसमें जीवन है, शांति है, शांति की बात करने वाले, प्यार की बात करने वाले, आपको बढ़ता हुआ देखने वाले, आपको आशीषित होता हुआ देखने वाले, आप किस ग्रुप में रहना चाहते हैं? मृत्यु के ग्रुप में या जीवन के ग्रुप में, अशांति के ग्रुप में या शांति के ग्रुप में? एक हारा हुआ ग्रुप, एक विजयी ग्रुप, एक ऐसा ग्रुप जिसकी कोई दिशा नहीं है, दिशाहीन है, लेकिन एक ऐसा ग्रुप जिसके पास दिशा भी है और आशा भी है। और हम लोग यीशु मसीह के ग्रुप में या हम लोग यीशु मसीह की पार्टी में हैं जिसमें जीवन है, जिसमें आनंद है, जिसमें शांति है, सुकून है, जिसमें विजेता है, सफलता है, उन्नति है, बढ़ोतरी है, तरक्की है। क्या आप ताली नहीं बजाएँगे अपने इस, इस बात के लिए? आप एक बहुत अच्छी पार्टी में हैं, बहुत अच्छे ग्रुप में हैं। यीशु में आकर आपने कोई गलती नहीं की। फिर से कह रहा हूं, यीशु मसीह में आकर आपने कोई गलती नहीं की। आपने बहुत सही सटीक चुनाव किया है, बड़ी बुद्धिमानी का काम किया है। bible कहती है जो बुद्धिमान लोग थे वो यीशु को मिलने आए। आपने यीशु को मिलकर, यीशु को अपनाकर बहुत बुद्धिमानी की है। बुद्धिमान लोग जो आए थे उन्होंने यीशु मसीह की आराधना की। जो भी लोग यीशु मसीह की आराधना करते हैं बुद्धिमान लोग हैं, जो यीशु को मिलने आए हैं और यीशु के राज्य में रहते हैं। आप बुद्धिमान हैं। हालेलुया। फिर से कह रहा हूं, आपने यीशु में आकर, यीशु को मानकर, स्वीकार करके, यीशु से दिल लगा के, यीशु को प्यार करके कोई गलती नहीं की है। बुद्धिमानी का काम किया है, बुद्धिमानी का। कभी-कभी कुछ लोग सोचते हैं, अरे मैं यीशु में क्यों आया, मैं आना नहीं चाहिए था। हेलो, आज अगर आपका मन में ऐसे विचार आते हैं तो उसको निकाल दो। Hallelujah, hallelujah. कई लोग पूछते हैं क्या मिलता है यीशु मसीह में जाकर? असल में यीशु मसीह में वो मिलता है जो नहीं मिलता सारी दुनिया में जाकर।
जमाने में जीकर भी कुछ ना मिल सका जमाने से, जमाने में जीकर भी कुछ ना मिल सका जमाने से, अब तो सब कुछ मिल गया है यीशु मसीह में आने से। हालेलुया। और यीशु मसीह में कुछ मिले ना मिले, यीशु मिला जिंदगी मिली, यीशु मिला शांति मिली, यीशु मिला मंजिल मिली, यीशु मिला उम्मीद मिली, यीशु मिला जन्नत मिली। Hallelujah, hallelujah. यीशु ही हमारी खुशी है, वही हमारी जिंदगी है, वही हमारा सब कुछ है। हालेलुया। दुनिया में कोई नहीं है किसी का, केवल यीशु मसीह है हर किसी का। हालेलुया। वहां पे एक बात लिखी है, लूका सात का ग्यारह से सत्रह अगर आप पढ़ेंगे, यीशु मसीह ने उस बेटे को जिंदा किया और उसकी मां को सौंप दिया। ध्यान से सुनिए। और वहां पे लोगों ने परमेश्वर की स्तुति की और क्या कहा पता है? कि परमेश्वर ने अपने लोगों पर कृपा दृष्टि की है। ध्यान से सुनिए, परमेश्वर ने अपने लोगों पर कृपा दृष्टि की है। तुम्हारा उद्धार करके परमेश्वर ने कृपा दृष्टि की है। तुमको नया जीवन देके, तुमको मन की शांति देके, तुमको जीवन में आशीष देके, और अभी तक परमेश्वर ने आपको जिंदा रखकर तुम पे कृपा दृष्टि की है। Hallelujah, hallelujah. जब खुदा का साथ मिले तो डर किस बात का। आपको पता है कि दो ढाई साल के अंदर न जाने कितने लोग, बड़ी बड़ी हस्ती के लोग, बॉलीवुड से, हॉलीवुड से, बड़े बड़े पद के लोग दुनिया छोड़ के चले गए, पर आप लोग रह गए। पता है क्यों? क्योंकि आपके ऊपर उसने अभी भी कृपा दृष्टि बनाई है। जिस किसी के ऊपर से हट जाती है खुदा की दया, समझो वो इंसान जीते जी काम से गया। आपके ऊपर परमेश्वर की बड़ी कृपा दृष्टि है। सभी लोग ध्यान से सुनिए, आपके ऊपर परमेश्वर की कृपा दृष्टि है। मैं फिर से कह रहा हूं, आपको ऐसे स्वीकार करना चाहिए, यस, आमीन, हाँ मेरे परमेश्वर, मुझ पर तेरी कृपा दृष्टि है। हेलो, ये सब चीजों में लोगों का मुंह नहीं खुलता है, पर अगर किसी का मोबाइल गिर जाए, किसी का सोना गिर जाए और हम पूछे किसका है, मेरा, इतना आवाज निकालते हैं, लेकिन परमेश्वर की कृपा दृष्टि हुई है। आप कितना शुक्र करना चाहिए परमेश्वर का। आप में से बहुत सारे लोग नहीं समझ पा रहे। आपके किसी नेक काम की वजह से आप जिंदे नहीं हैं, परमेश्वर की कृपा दृष्टि हुई है। नहीं तो जाने के लिए तो गरीब क्या, महलों, महलों, महलों में रहने वाले भी महल छोड़ के चले गए, अरबोपति खरबोपति भी दुनिया छोड़ के चले गए, जिनके पास बेशुमार दौलत थी। आप रह गए। कृपा दृष्टि अभी भी बनी है। दिमाग की बत्ती जलाइए और कान खोल के सुनिए, परमेश्वर की कृपा दृष्टि है, इसीलिए आप अभी जिंदा है। Hallelujah, hallelujah. अब इसी से जुड़ा हुआ और एक बात कहेंगे, लूका उन्नीस का चौवालीस, लूका उन्नीस का चौवालीस, यीशु मसीह यरूशलेम की तरफ देखकर रोते हैं और कहते हैं, मैंने कितनी बार चाहा कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंखों तले छुपा के रखती है, वैसे ही मैं भी तुम्हें संभाले रहूं, बचाए रहूं, पर तुमने नहीं चाहा। वहां लिखा है, तूने उस अवसर को, सुनिए कलीसिया, तूने उस अवसर को जब तुझ पर कृपा दृष्टि की गई ना पहचाना। आज बहुत सारे लोग, याद रखो, आपको प्रभु ने जो इस दो साल के महामारी के दरमियान जिंदा छोड़ा है, आप में से बहुत सारे लोग हैं अभी भी आपको समझ में नहीं आ रहा है। परमेश्वर ने जो आपको एक अवसर दे दिया, एक मौका दे दिया, जिंदा छोड़ दिया, आप यहां लिखा है कि तूने उस अवसर को जब तुझ पे कृपा दृष्टि की गई ना पहचाना। आज भी बहुत सारे लोग जब बच गए हैं, आज भी अपनी मनमानी की जिंदगी जी रहे, अपनी मस्ती की जिंदगी जी रहे, वापस उसी व्यभिचार में या वापस उसी पाप में या वापस उसी बिगड़े स्वभाव में आज कई लोग जी रहे हैं। और ऐसों को परमेश्वर का वचन है कि तूने उस अवसर को जब तुझ पर कृपा दृष्टि की गई ना पहचाना।
आज बहुत सारे लोग परमेश्वर की कृपा दृष्टि को पहचान नहीं पा रहे। आपने बहुत पढ़ाई की इसलिए जिंदे हैं, या आपकी बहुत प्रॉपर्टी है, या आपको बहुत अच्छी सैलरी है, आप बहुत अच्छे पोस्ट पे है इसलिए रह गए आप। कुछ लोगों को लगता है नहीं वैसे भी मेरा अभी मरने का उम्र नहीं है। अरे मरने वाले तो माँ के पेट में मर जाते हैं, डिलीवरी होते मर जाते हैं, माँ बेटे दोनों मर जाते हैं। कई बार लोग आईने में अपनी शकल को देखते हैं और संवारते हैं और ऐसा लगता है आ, मेरा मरने का उम्र नहीं है, क्योंकि मैं बहुत खूबसूरत हूँ, बहुत मैं टैलेंटेड हूँ, बहुत मैं गिफ्टेड हूँ। या कुछ लोग सोचते हैं मैंने प्रभु के लिए बहुत किया इस, इसलिए मैं बच गया। ये सब एक छलावा, एक झूठ है। प्रभु ने आपके ऊपर कृपा दृष्टि की है। इससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं कहना चाहूंगा। आपकी बॉडी पर्सनालिटी को देखकर, आपकी खूबसूरती को देखकर, आपकी दौलत को देखकर, या आपने खुदा के लिए बहुत कुछ किया है ये देखकर सोचकर परमेश्वर ने जिंदा छोड़ दिया, ये बात झूठ है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे सेवक जिन्होंने खुदा के लिए बहुत कुछ किया और दुनिया छोड़ के चले गए। हालेलुया। परमेश्वर ने आपको एक अवसर दिया। सुनिए, परमेश्वर ने आपको फिर से एक चांस दे दिया है कि अब उसके लिए जियो, उसे प्रेम करो, उसकी सेवा करो, उसके काम को आगे बढ़ाओ। इसलिए परमेश्वर ने अब कृपा दृष्टि नहीं की, या इसलिए आपको वापस एक अवसर नहीं दे दिया कि आप अपने मन की करें, आप अपने पुराने स्वभाव में जिए, या आप किसी गुप्त पाप में जिए, या वापस आप ऐशो आराम की मजा मस्ती की जिंदगी जिए, इसलिए नहीं। यहां लिखा है तूने उस अवसर को जब तुझ पर कृपा दृष्टि की गई ना पहचाना। और प्रभु कहते हैं एक दिन पूरा यरूशलेम जो है घेर लिया जाएगा, एक पत्थर पर पत्थर भी ना छूटेगा, सब ढाया जाएगा। मेरे प्यारो, आज आप जिस अपनी खूबसूरती को देखते हैं या जिस दौलत को देख रहे, आपका जो बहुत जमीन जायदाद है, आपके पास बहुत बेशुमार दौलत मकान है, आपके पास ऊंचा पद है, ये सब ढाया जाएगा। ये हाइट, ये बॉडी, ये पर्सनालिटी, ये खूबसूरती ढाई जाएगी। हेलो, प्रमोशन ढाया जाएगा, सैलरी बंद होगी। सच कहूं तो ये सांसें भी एक दिन बंद होगी।
हम मुसाफिर हैं, सब कुछ यहाँ पे छोड़ के जाने वाले हैं। ये एक अवसर परमेश्वर ने कृपा दृष्टि करके दे दिया है। अगर अभी भी परमेश्वर की कृपा दृष्टि को, उसके दिए हुए अवसर को जो नहीं पहचानेगा, मैं कुछ नहीं कह सकता कि अगले साल वो रहेगा या दुनिया छोड़ के जाएगा। मैं किसी को निगेटिव नहीं बोल रहा हूं या मैं किसी को आ, बदुआ नहीं दे रहा हूं, लेकिन मैं सच्चाई जो परमेश्वर का वचन है वो मैं आपसे कह रहा हूं कि ये कृपा दृष्टि की परमेश्वर ने जो की, अगर आप अभी भी नहीं पहचाने, फिर से एक मौका, एक चांस प्रभु ने आपको दे दिया है। अगर अभी भी नहीं सुधरे, अभी भी चाल सीधी नहीं हुई, अभी भी अक्कड़ और हैकड़ी नहीं गई, अभी भी मजा मस्ती रंगरलियां अय्याशी नहीं गई, तो अगले साल खुदा जानता है कि फिर क्या होने वाला है। क्योंकि दिन बहुत बुरे हैं, जमाना बहुत खराब चल रहा है। और आपको एक बात बताओ, पूरे ghatkopar में ना मुझे जो सुनने में आया, कहीं पे भी 31st की प्रार्थना नहीं है, सब जगह रद्द और कैंसिल की गई है। यही एक प्रार्थना है जो चल रही है पूरा ghatkopar में। देखो कई लोग फर्क ही नहीं पड़ता, फर्क ही नहीं पड़ता। अब अगले साल फर्क पड़ेगा। ये वचन को डायरी में लिख के रखो, मैं जो कह रहा हूं ना लिख के रखो। अगले साल आपको फर्क पड़ेगा। कईयों को तो झटका, कईयों को तो फटका, और कईयों को बहुत कुछ देखना और झेलना पड़ेगा। अगर आज का वचन आप सुनकर नहीं अपने आप को सुधारा या संवारा या अपने आप को सीधा किया, तो नया साल फिर परमेश्वर का झटका और फटका और तहलका मचाने वाला साल है। हालेलुया, हालेलुया। यहां पे आज, आज इस 31st को यह परमेश्वर का वचन है कि तूने उस अवसर को जब तुझ पर कृपा दृष्टि की गई ना पहचाना।
अभी भी अगर आप समय को नहीं पहचानेंगे, परमेश्वर की पहचान में नहीं बढ़ेंगे, प्रभु की कृपा दृष्टि को दिए हुए मौके को अगर आप अभी भी नहीं समझेंगे, मैं आपसे साफ कहना चाहता हूं ईमानदारी से, बहुत भारी पड़ेगा आपको, बहुत भारी पड़ेगा। चाहे फिर आप हो चाहे मैं हूं, भारी बहुत पड़ेगा, बहुत महंगा पड़ेगा, बर्दाश्त के बाहर होगा फिर। इसलिए आज के वचन को आप स्वीकार कीजिएगा, वचन के सामने झुक जाइए, अपने आप को नम्र कर दीजिएगा। और जो कुछ साल भर में या गए सालों में जो कुछ गुनाह किया, गलतियां की, जो चाल टेढ़ी थी और कुछ ऐसा किया जो प्रभु को पसंद नहीं था, आज उसको छोड़ देना है। मन ही मन परमेश्वर से वादा करना है कि प्रभु अब बस, अब आज से ये सब बंद। अपनी मनमानी की जिंदगी, गुप्त पाप की जिंदगी, दूसरों से नफरत, जलन, कड़वाहट की जिंदगी, दूसरों की बुराई अपनी बड़ाई की जिंदगी अब से बंद। हालेलुया। प्रभु अब मुझे किसी से जलन नहीं रखना है, अब मुझे किसी से बैर नहीं रखना है, मुझे किसी की बुराई नहीं करना है। अब तो बस मुझे सबसे प्यार करना है, मुझे सबकी भलाई करना है, मुझे अब अपने लिए नहीं प्रभु आपके लिए जीना है। हालेलुया। बहुत हो गया गुस्सा, बहुत हो गया नाराजगी, बहुत हो गई नफरत, बहुत हो गया बैर। अब समय आ गया कि हम मिलजुल के रहे, प्यार से रहे, एक दूसरे के बारे में अच्छा सोचे, अच्छा बोले, एक दूसरे के साथ अच्छा बर्ताव करे। Hallelujah, hallelujah. मरकुस एक आखिरी वचन है, उसके पहले मैं आपसे कुछ कहूंगा, आप घर पे जाके पढ़ लेना। निर्गमन की पुस्तक पंद्रह का तेईस, निर्गमन की पुस्तक पंद्रह का तेईस, वहां पे अगर आप पढ़ेंगे तो इजरायली लोग जो है लाल समुद्र पार होने के बाद, लाल समुद्र पार होने के बाद उन्होंने खूब नाचा, खूब गाया, और तीन दिन के बाद, कितना? तीन दिन के बाद उनको कड़वा पानी मिला। क्या मिला?
बहुत सारे लोग क्रिसमस 31 को बहुत नाचते हैं, बहुत गाते हैं, बहुत झूमते हैं, बहुत खुशियां मनाते हैं, और जैसे न्यू ईयर चालू हो जाता है, नए साल की 1 2 3 तारीख शुरू हो जाती है, वापस लोग उसी कड़वाहट में, उसी घमंड में, उसी नखरे नाटक में, उसी गुस्से में, उसी मुंह फुगाने में, उसी गुप्त पाप में, उसी व्यभिचार में, उसी गलत राह में वापस आ जाते। वो कड़वा पानी उनको ना पीना पड़े, उनके अंदर ना जाए। मूसा ने एक पौधा क्या लिया? क्या लिया? कड़वेपन का इलाज क्या है? पौधा या वो पेड़, वो जीवन का पेड़ यीशु है। ये परमेश्वर का वचन वो पौधा है। जितना इसको पढ़ोगे, जितना इसको समझोगे, जितना इस पे चलोगे, मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, आपके जीवन का सूखापन, आपके जीवन का कड़वापन, आपका सब गुस्सा, नाराजगी और गुप्त पाप सब कुछ खत्म हो जाएगा इस परमेश्वर के पौधे के द्वारा या प्रभु के इस वचन के द्वारा। हालेलुया। यीशु मसीह का वचन एक ज्योति है, जहां पे ज्योति पड़ती है तो अंधकार को जाना ही पड़ता है। हालेलुया। आखिरी वचन मैं कह रहा हूं, मरकुस 5 का 35 से 41 तक, समय कम है। मरकुस 5 का 35 से 41 तक यीशु मसीह ने कहा, आओ हम इस पार से उस पार जाए। और जो इस पार से उस पार जाना था, चेले बहुत खुश हो गए, उनको बहुत अच्छा लगा। मेरे प्यारों, हम लोग भी इस पार से उस पार एक दिन जाने वाले। मैंने कहा हम लोग भी इस पार से उस पार जाने वाले हैं। लेकिन सुनो, इस पार से उस पार जाने के चक्कर में एक बहुत बड़ा भयंकर तूफान का सामना करना पड़ा। जितने भी लोग आप इस दुनिया से उस दुनिया में आप जाना चाहते हैं, आपको याद रखो, उस पार पहुंचने तक कई तूफानों का, कई विरोध का, कई तकलीफों का, कई बिगड़े हालात का, कमी घटी का आपको सामना करना पड़ेगा। बाजू लोग बोलो मैं करूंगा। पूछो क्यों? क्योंकि तूफान के बाद एक बहुत बड़ी शांति आती है। जब आप, जब आप कर्जे से गुजरते हैं ना, ताली बजाया करो घर में, धन्यवाद प्रभु मैं कर्जे से गुजर रहा हूं, क्योंकि आप बहुत माला माल होने वाले हैं। अगर आप किसी बीमारी से गुजर रहे तो ताली बजाया करो, क्योंकि ऐसी चंगाई आपको मिलने वाली है, आप छाती पीट पीट के सबको गवाही देंगे।
हालेलुया। अगर आपके बच्चे फेल हो गए तो जोर जोर से ताली बजाओ, क्योंकि आपका बच्चा आगे जाके कुछ बहुत बड़ा बनने वाला है। Hallelujah, hallelujah. सो तूफान तो आएगा, लेकिन एक बहुत बड़ी शांति भी आएगी। और इंपॉर्टेंट बात बता दूं, ये जो चेले थे ना, ये जो चेले, ये यीशु मसीह के साथ चल रहे थे, उन्हें बहुत अच्छा लगा। लेकिन जब बहुत बड़ा भयंकर तूफान आया, सुनिए मेरी बात को सभी लोग, किसी तरह का डिस्टर्ब ना कीजिएगा। बहुत बहुत बड़ी बात वहां पे आई। क्या थी पता है? ये किसके चेले थे? यीशु के चेले। इन्होंने बहुत सारा चमत्कार देखा था, यीशु की बहुत सारी ज्ञान की बातें इनके पास थी। सबसे बड़ी चीज, यीशु इनके साथ था, पर एक तूफान ने इनको हिला दिया। एक तूफान ने इनके विश्वास को हिला दिया। एक तूफान ने इनको गुस्से में लेकर आया। एक तूफान ने इनका एटीट्यूड को बिगाड़ दिया। एक तूफान ने इनको कुड़कुड़ करने को, चिड़चिड़ करने को लगाया। आप में से आप सभी लोग, आपके साथ यीशु है। आपको कई सालों से वचनों का ज्ञान मिला है। हाँ, आपने अपनी आंखों से बहुत चमत्कार देखे हैं, बहुत पेट भर खाना भी खाया है, प्रभु की बहुत आशीष को पाया है। फिर भी आज भी कई विश्वासी लोग के जीवन में एक प्रॉब्लम आता है ना, पूरी तरह से हिल जाते, टूट जाते, विश्वास हिल जाता है, वो भी हिल जाते हैं। कुछ लोग तो चर्च ही छोड़ के चले जाते हैं। एक समस्या ने उनको हिला दिया। कितना? और नदी के उस पार सुनिए, एक ऐसा व्यक्ति जिसके साथ यीशु नहीं, जिसके अंदर शैतान है, 6000 दुष्ट आत्माएं। ध्यान से सुनिए, जिसके अंदर 6000 दुष्ट आत्माएं हैं, उसका गम देखिए, 6000 दुष्ट आत्मा उसके अंदर है। और जो यीशु के साथ थे उनके अंदर पवित्र आत्मा है, उनके साथ यीशु है। वचन का ज्ञान पाए हुए, प्रकाशन पाए हुए लोग हैं, सेवा किए हुए लोग हैं, पेट भर खाना खाए हुए लोग हैं। हिल गए, एक तूफान ने हिला दिया। लेकिन उस पार हम देखते हैं जब यीशु मसीह पहुंच जाते हैं चेलों के साथ, एक ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर 6000 दुष्ट आत्मा। दूसरा, उस व्यक्ति का प्रॉब्लम क्या था? नंगा घूमता था। तीसरा, बदन पे कपड़े नहीं थे। चौथा, कभी उसको अच्छा खाना नहीं मिलता था। पांचवा, बेचारा परिवार से दूर था। छठा, उसके शरीर पे पूरा घाव घाव घायल था। अब आप सोचिए, वो व्यक्ति जब यीशु मसीह को देखता है, सुनिए, आके वो प्रणाम करता है।
हालेलुया। वो क्या करता है? क्या करता है? प्रणाम करता है। आपको सीखना चाहिए। एक ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर दुष्ट आत्मा है, जिसको खाना नहीं है, कपड़ा नहीं है, नंगा घूम रहा है, कब्रिस्तान में रहता है, परिवार से दूर है, कोई उसे बात नहीं करता, कोई उसको प्यार नहीं करता, कोई उसके करीब नहीं आता, ऐसा व्यक्ति यीशु के पास आके प्रणाम करता है, कहता है परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र। और मेरे और आपके पास मकान है, परिवार है, सबका प्यार मिलता है, हमारे पास अच्छा खाना है, अच्छा कपड़ा है, फिर भी एक प्रॉब्लम आएगा, यीशु मसीह ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मैं तो प्रार्थना में आके फंस गया, या मैं इस कलीसिया में नहीं आना चाहिए था, या इस पास्टर के साथ मैंने नहीं रहना चाहिए था। हेलो, आपका एक प्रॉब्लम, आपका एक कमी घटी, आपका एक नुकसान ने आपको इतना हिला दिया। तो सीखिए उस दुष्ट आत्मा लगे हुए व्यक्ति से जिसके जिंदगी में ना सुख है, ना शांति है, ना आराम है, ना खाना है, ना कपड़ा, ना पैसा, ना घर, ना परिवार। घायल व्यक्ति नंगा घूम रहा है, खाना नहीं, कपड़ा नहीं, और वो आके कहता है यीशु मसीह प्रणाम, हे परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र। क्या आदर पूर्वक बात किया। और चेले क्या बोल रहे जब इस पार थे, प्रभु तू सो रहा है, हम मर रहे। कई बार विश्वासी लोग जो है परमेश्वर के ऊपर गुस्सा होते हैं, परमेश्वर के ऊपर क्रोध दिखाते हैं, परमेश्वर के ऊपर दोष लगाते हैं, प्रभु से नाराज होते हैं, प्रार्थना करना बंद कर देंगे, वचन पढ़ना बंद कर देंगे, कलीसिया में आना छोड़ देंगे, कहेंगे मेरा तो कुछ अच्छा ही नहीं हुआ, मेरे को तो यीशु मसीह में आके कुछ मिला ही नहीं। अरे खुदा बाप ने तेरा पाप को क्षमा कर दिया, इससे बड़ा और क्या चाहिए। दुनिया में जाके तुम सब बटोर सकते हो, लेकिन अपने पाप को मिटा नहीं सकते। आप अपने लिए जन्नत में जगह नहीं बना सकते, आप पैसे के बल पे खुदा को खरीद नहीं सकते, लेकिन यीशु में आने पे आपको खुदा मिल गया, आपको जन्नत मिल गई, आपके पाप माफ कर दिए गए। वैसे भी तो आप एक दिन सब छोड़ के जाने वाले। Hallelujah, hallelujah. आइए इस समय हम प्रार्थना करें, अपने आंखों को बंद कर ले, मेरे साथ प्रार्थना करो।
कहो प्रभु यीशु, तूने मुझे जिंदा छोड़ा, मुझ पर कृपा दृष्टि की, मैं धन्यवाद देता हूं। प्रभु जी, आपकी नज़र में मैं जहां कहीं भी गलत हूं, जो भी जाने अनजाने में पाप बुराई मैंने की है, आपका दिल दुखाया है, दूसरों का दिल दुखाया है, मैं पश्चाताप करता हूं, मैं क्षमा मांगता हूं। यीशु मसीह मुझे माफ कर दो, मुझे क्षमा कर दो, आपके लहू से मुझे धो दे। प्रभु, अब आगे को ऐसी जिंदगी मैं नहीं जीऊंगा, मैं एक ऐसी जिंदगी जीऊंगा जो तुझको पसंद आएगी, जो तुझको भाएगी, जो तुझको अच्छी लगेगी, जो तुझको महिमा देगी, ऐसी जिंदगी मैं जीऊंगा। प्रभु यीशु, कर मेरे जीवन के ऊपर कोई तरह का श्राप, कोई जादू टोना का शक्ति और दुष्ट शैतान का कोई वैदिक अधिकार है, मेरे ऊपर कोई गालियां बदुआएं हैं, वो सबको यीशु मसीह के नाम में मेरे जीवन के ऊपर से तोड़ देता हूं और तेरी आशीषों को, तेरी चंगाई को, तेरे छुटकारे को, तेरे आनंद को, तेरी शांति को, तेरी विजेता को, तेरी सफलता को, तेरे सुकून को मेरे जीवन में, परिवार में स्वीकार करता हूं, ग्रहण करता हूं। यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना करता हूं, सुन और कबूल कर, आमीन। हालेलुया।